नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज उत्तरप्रदेश के डिजिटल प्लैटफॉर्म पर और मैं हूँ आपके साथ गुलिस्ताव केंद्र सरकार ने बिजली को GST के दाइरे में लाने पर विचार शुरू कर दिया है केंद्रिय उर्जा मंत्री ने यूपी के अधिकारियों से इस विशे पर चर्चा की है हाला कि राज्य ने केंद्र सरकार के इस प्रस्ताव पर फिलहाल आपत्ती जताई है उर्जा विभाग के अफसरों ने ये तर्ग दिया है कि GST लगाने से पहले सभी निग्रमों की इस स्थिती का मुल्यांकन जरूरी है केंद्रे उर्जा मंत्री आरके सिंग ने 29 मार्च की शाम उत्तर प्रदेश के उर्जा विभाग के अफसरों के साथ विडियो कॉन्प्रिंसिंग की इस दोरान उन्होंने बिजली बिल पर GST लगाने का प्रस्ताव रखा उन्होंने यूपी के अधिकारियों का मत पूछा और कई विकल्पों पर चर्चा की केंद्रे उर्जा मंत्राला चाहता है पहले चरण में वाणेजिक और उध्योगिक सेक्टर के विद्यूद उप्भुकताओं को GST के दाएरे में लाया जाए इस पर भी राज्यों से राय ली जा रही है हाला कि कॉन्फरेंस के दौरान उत्तर प्रदेश ने इस प्रस्ताव पर और सहमिती जताई है अब समोंने तर्थ दिया है कि विद्यूद निग्मों की इस सिती का मुल्यांकन किया जाए फिर इस बात पर बात होगी GST लगाने में नफ़ा और नुफ्सान दोनों का मुल्यांकन करना होगा उर्जा विभाग के अपर मुख्य सचीफ महेश कुमार गुपना ने बताया कि केंद्र ने अभी इस विचार पर सुझाओ मांगा है लागू करने की प्रक्रिया लंबी होती है उभोगताओं की इस सिती बताते हुए इस पर विस्तार से रिपोर्ट तैयार की जाएगी ये भी देखा जाएगा कि यदि GST बिजली बिल में शामिल हो गया तो कितना भार पड़ेगा वसूली ना होने की इस सिती में बिजली कंपनियों पर भार बढ़ेगा तो उसकी भरपाई कैसे होगी इन सभी पहलूँ पर विचार किया जाएगा इसके बाद ही कोई फैसला होगा उत्तर प्रदेश राज्य विध्यूत उभोगता परिशत के अध्यक्ष अध्यक्ष कुमार वर्मा ने GST पर विभागय अधिकारियों द्वारा अपत्ती जताने पर अभार जताया है उन्होंने कहा कि GST के जरिये उभोगताओं की जेब काटने को तयारी है इसे किसी भी कीमत पर लागू नहीं होने दिया जाएगा उन्होंने ब्रहस्पत्वार को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को पत्र लिख कर पताया है कि प्रदेश में 3.26 करोड बिजली उभोगता 5-7 पीज़ी से जादा इलेक्रिसिटी जूटी देते है इस साल इलेक्रिसिटी जूटी के रूप में 3,032 करोड रुपे राज्य सरकार को दिया है ऐसे में केंद्रे ने GST लगाया तो उभोगताओं की सिती खराब हो जाएगी उन्होंने सुझाओ दिया कि उभोगताओं पर नए कर लगाया जाने के बजाए खर्चे कम किये जाए उन्होंने चेताबनी दी है कि जबरदस्ती GST लगाने की कोशिश किया तो उभोगताओं के हक पर हर सर पर विरोत किया जाएगा फिल्हाल के लिए इस खबर में इतना ही और भी खबरों के लिए जुड़े रहे हैं इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश के साथ धन्यवाद